हाई फ्रेंद्स विल्कम तो माई चानल दो आसम सिटी है अधरबाद अमी स्पेशल कैसे आप सब लोग को मित आप सब ठीक होंगे आज आपको फोटो देखकर ही पता चल रहा होगा आज हम क्या बनाने वाले हैं तो इसके लिए हमें चाहिए चिकन और इसमें हमने इसमें हमन पेपर मिलाया है बलाक पपर पाउडर मिक्सट हर्प्स मिलाया है इसमें हमने ती स्पून इसमें हमने दही मिलाया है तुटी बस्पून जीन्य गालिक पेस्ट मिला लेंगे हम इसमें 1 टेबल स्पून, इसमें हमने नमग मिलाया है, टेस्ट के हिसाब से, इसमें हमने करी लिव्स मिलाया है, कॉन फ्लॉव, टेबल स्पून, तो आप जली जली कमेंट करके बताएं, आज हम कौन से रिवस्ट रिशिपी बनाने वाले हैं, अपने फोटो तो देख लिए, पता तो चल गया हो गया, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से कोट कर लेंगे, जल्दी कमेंट करके बताएं, हमने कौन से रिशिपी बनाई हैं, आज आप कॉंसे सिटी कॉंसे से हमारा वीडियो वाच कर रहे हो, आज रिशिपी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी, डेलिशिस माउट वाटरिंग, सब को बहुत पसनाती है, यह आप ज़रू ट्राइ मारिनेट करने की देर हैं, इसे हम अच्छे से रख देंगे, अच्छे से मिक्स कर लीजिए इसे, अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हमने फूट कलर मिलाया है, रेट कलर, क्योंकि हमें चिली चिकन का हमें रेट कलर आना है, तो यह हम इसे रेट कलर मिला लेंगे, और इसे हम 45 मिनिट्स के लिए रेस्ट पे रख देंगे, ताकि यह सारी चीजिए जो हमने इसमें मिलाई हैं, अच्छे से मिक्स हो जाए, मिलते हैं, 45 मिनिट्स के बाद, अब हमने एक पैन लिया है, इसमें हमने बहुत सरा ओयल डाला है, क्योंकि हमें यह डी फ्राइ करना है, ओयल हमारा गरम हो चुका है, अब हम इसे डी फ्राइ करेंगे, सारे पीसे को, जब तक फ्राइ हो रहे हैं, आप ग्रीन चिली स्प्लिट करके तीन चार कट कर लीजिए, और लेमन को भी टू हाफ्स में कट करके रेडी रख लेजिए, क्योंकि हमें खाना है, नीम नी चोड़ के, और ग्रीन चिली भी हम से फ्राइ करेंगे, वह भी इसके साथ बाद ही म आप इसे बर्गर बन में भी रखके खा सकते हो, या खाली भी खा सकते हो, बहुत ही यमी डिलिशियस टेस्टी रहेगा, और बहुत ही जल्दी कम टाइम बनने वाली रेसिपी है, यह सिर्ट के लिए यह से टाइम चाहिए, अदरवाइस बहुत ही जल्दी बन जाएगे रे मूं में तो पानी आ रहा होगा आपके, हमारे मूं में बहुत पानी आ रहा है, जल्दी से हमें से फ्राइ करना है, और हमें से टेस्ट करेंगे, बहुत ही मज़ेदार बनती है यह, अपने फ्रेंस और फामली तक भी यह वीडियो शेयर किजिए, ताकि वह भी इतनी आसान इतनी माउट वाटरिंग रेसिपी, ट्राइ करें, कमेंट करके जरूर बताइए, आपको आज की रेसिपी कैसी लगी, सारी पीसे हम एक एक करके इसमें फ्राइ कर लेंगे, इससे आप रुमाली रोटी के साथ खाईए, बहुत ही मज़ेदार टेस्ट आएगा, या फिर प्राइए, बहुत ही अट्राइक्टिव लगता है यह और ग्रीन लीवस हम इसके साथ खाएंगे तो हमारा यह हम जो खाएंगे यह हज़र भी हो जाएगा और टेस्ट भी देगा, सारी पीसे हमने फ्राइ कर लेना है कर करके, किया प्राइब कर, हम रेक् casi प्राइब, कर लेक्ति कर रेक्याब surface हम लिए acompa मज़िक कर आ आपको पसना रही होगी आप कौनसे स्टेट से वाच कर रहे हैं तो हमें बताईएगा जरूर ताकि हम आपके स्टेट की भी रसीपी ट्राइ करेंगे तलिए बी अच्छे से फ्राई हो गया है अच्छे से रिड गलर आया है इसके ओपर हम लेमें लिचोड़ेंगे इसका जूस डार लेंगे लेमें का और इसे हम जो भी गरीन चिली फ्राई करेंगे वो भी इसके साथ बाईट से लेकर हम क्काएंगे बहुत ही यमी डिलिशियस स्माइट वाटरिंग टेस्टी रहेगा यह देखे कितना ब्यूटिफिल कलर आया है इसका और यह ग्रीन लिव्स पे तो बहुत प्यारा लग रहा है बहुत प्यारा माशाळला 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 सुबहा अगला यह देखिए हमने ग्रीन चली को स्फिलिट किया है यह काई हdefense शिपर हो है इसके सांद चासे जाय है हम इससाथ सब्सक्राइब करेंगे अ हम चैनल द वाओसम से टीहित्रावड हमें इस वेस्पेशल को सब्सक्राइब किजिए हमें बहुत सपोर्ट मिलेगा आप जब सब्सक्राइब करोगे आप जब लाइक करें गए हमारे वीडियोज को जितने लाइक बढ़ेंगे अपनी जादा खोशी होगी हमें अतना जादा एंकरेजिमेंड मिलेगा आपके लिए और रेसिपी बनाने का तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब के साथ शेयर कीजिए, बहुत ही उसफुल रहेगा हमारे चैनल को देखना, आपके बहुत काम आएगा ये, ये देखिए हमारा ग्रीन चिली चिकन रिडी हो गय चपाती से खाईए, रोटी के साथ खाईए, या फिर बटनान के साथ खाईए, या रोमारी रोटी के साथ खाईए, बहुत ही मज़ेदार रहेगा, कमेंड करके बताएए आपको रेसिपी कैसी लगी, और कौन सेस्टेट से आप हमारा वीडियो वाच कर रहे हो, सब्सक्रा आपी जी का चैनल को, थैंक्स फो वाचिंग, टिकर फियोसेल्फ, अलाह आफेस, मिलेंगे इंशाथ नेक्स वीडियो में,